आज की यह वीडियो बीए फर्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, खास करके जिनका सब्जेक्ट इंग्लिश है और वो 2023 और 24 के सेशन में परीक्षा देने वाले या फिर आने वाले 25 में भी देने वाले हैं, तब भी उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपको इस वीडियो से पता चलेगा कि इंग्लिश का जो पेपर होता है वो किस प्रकार का होता है, उसमें क्वेश्चन किस प्रकार के आते हैं और आपकी परीक्षा में इस बार 2023 और 24 के सेशन का जो पेपर होगा उसमें कौन कौन से प्रश्न आने की उम्मीद है वो हम आपको बताएँगे। तो कुल मिला के वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। मैं एक ही रिक्वेस्ट करूँगा कि यार आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखते रहिएगा, क्योंकि हम आपको जो क्वेश्चन बताने वाले वो आप तक पहुँच सके और आप उन क्वेश्चनों का उत्तर अच्छे से तैयार कर सके। बस हमारा यही उद्देश्य है, ताकि आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्प हो सके, ठीक है। तो ये भी प्रीवियस ईयर का पेपर है, ठीक है, बी ए फर्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर का, ठीक है, इंग्लिश का सब्जेक्ट और प्रश्न पत्र का नाम है english prose and writing skill. तो जितने भी क्वेश्चन होंगे वो english prose and writing skill से जुड़े होंगे। इसमें तीन प्रकार के क्वेश्चन हैं, अति लघु, दीर्घ, यानी कि वेरी, ठीक है, शॉर्ट, वेरी शॉर्ट, शॉर्ट और लॉन्ग, ठीक है, तीन टाइप के क्वेश्चन हैं। और उसी के सामने उसका उत्तर भी यहाँ पर, मतलब कि उसके जितने, मतलब कि जो क्वेश्चन जितने नंबर का उसके सामने वो नंबर भी दिया गया है। देखिए जो अति लघु उत्तर वाले प्रश्न हैं उनके लिए दो नंबर दिए जाएँगे और दस प्रश्न हैं, यानी कि दस प्रश्न का उत्तर देने पे दस दूनी बीस नंबर आपको मिलेंगे। चलिए पहले क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन है कि comment on Aurobindo as a nationalist poet. ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए। ये अति लघु उत्तरीय का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक राष्ट्रवादी कवि के रूप में, एक राष्ट्रवादी कवि के रूप में अरबिंदो पर टिप्पणी लिखना है, यानी कि जो ये अरबिंदो हैं एक प्रमुख, ठीक है, नेशनलिस्ट पोएट यानी कवि हैं, ठीक है, और कहे, ठीक है, तो ये एक अरबिंदो कौन है, एक कवि हैं। तो इनके ऊपर एक आप लोगों को शॉर्ट नोट लिखना है, यानी कि टिप्पणी लिखना है, ठीक है, कि इन्होंने अपना जो योगदान है वो राष्ट्र कवि के रूप में किस प्रकार दिया है, कि इनकी रचनाओं के माध्यम से दिया है। तो इसका हिंदी में मतलब यही हुआ कि एक राष्ट्रवादी कवि के रूप में अरबिंदो पर टिप्पणी लिखिए। सिंपल सा क्वेश्चन, और इसका उत्तर आप अपने क्वेश्चन बैंक इंटरनेट पर तैयार कर लीजिएगा, या फिर सीरीज है या बुक है तो उसमें से हम आपको सिर्फ आज के इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे, और जो इंग्लिश में दिया है इसका हम आपको हिंदी में बता देंगे कि भैया ये प्रश्न ये कह रहा, ताकि बहुत सारे छात्र को भाई इंग्लिश थोड़ा वीक होगी तो उनको समझने में काफ़ी प्रॉब्लम आ रही होगी, तो हम इसका उत्तर भी आपको बता देंगे, ठीक है, हिंदी मतलब, ठीक है। तो पहला प्रश्न महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि comment on Tagore's poetic style, ठीक है। तो इस प्रश्न का मतलब है कि जो टैगोर हैं यानी कि रविन्द्रनाथ टैगोर, ठीक है, कि काव्य शैली पर प्रकाश डालना है, यानी कि जो टैगोर जी हैं इनकी जो काव्य शैली है ठीक है, क्या है? काव्य शैली है, उस पर आप लोगों को एक टिप्पणी या फिर प्रकाश डालना है, ठीक है। काव्य शैली को इंग्लिश में बोलते हैं पोएटिक स्टाइल, ठीक है, उस पर आप लोग कमेंट या टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। टैगोर की काव्य की जो रचना, इनकी कविता की जो शैली, उस पर आपको उस पर टिप्पणी लिखना है, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, महत्वपूर्ण आपके एग्जाम के लिए। अगला प्रश्न है कि व्हाट इज प्लॉट. प्लॉट का मतलब होता है कथानक। क्या होता है हिंदी में? कथानक, ठीक है। तो आपको लिखना है कि भैया कथानक क्या होता है, ठीक है, ये आपको तैयार कर लेना है, ये भी महत्वपूर्ण और very very important, hundred percent chance है परीक्षा में आने के, ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अति लघु उत्तरे का है कि what were the major difference between autobiography and, ठीक है, एंड मेमोयर। यानी कि ये क्वेश्चन कह रहा है कि ध्यान से सुनेंगे कि जो ये आपका आत्मकथा, ठीक है, ऑटोबायोग्राफी का मतलब होता आत्मकथा और मेमोयर का मतलब होता है संस्मरण। यानी कि आपको लिखना है कि व्हाट आर दी मतलब, ठीक है, अ, क्या है, व्हाट आर दी का मतलब होता है क्या है, मेजर मतलब मुख्य, डिफरेंस मतलब कि अंतर, बिटवीन बीच में, ऑटोग्राफी आत्मकथा एंड और मेमोयर का मतलब हो गया संस्मरण। यानी कि क्वेश्चन कह रहा है कि आत्मकथा, ठीक है, और संस्मरण, संस्मरण जो कि हिंदी से ही है, ठीक है, मतलब कि ये इंग्लिश में भाई, इंग्लिश में आपको इंग्लिश में जैसे संस्मरण आत्मकथा ये इंग्लिश में भी है, हिंदी में भी है, ठीक है। तो इंग्लिश में क्या इसकी परिभाषा होगी वो आपको इंग्लिश में लिखना पड़ेगा और हिंदी वाली हिंदी में लिखना पड़ेगा, ठीक है, हिंदी सब्जेक्ट में। तो यहाँ पर इंग्लिश की बात हो रही है, तो आपको आत्मकथा और संस्मरण में ठीक है, मुख्य जो डिफरेंस है, अंतर है, वो आपको लिखना है। ये क्वेश्चन कह रहा महत्वपूर्ण है एग्जाम के लिए, तो इसका उत्तर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि what is a personal essay. इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि पर्सनल का मतलब क्या हो गया, व्यक्तिगत, ठीक है, पर्सनल का मतलब क्या, स्वयं, एस्से, एस्से का मतलब आप लोग समझते हैं निबंध, ठीक है, यानी कि व्यक्तिगत निबंध क्या है उसके बारे में आपको परिभाषा लिखना बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन, परीक्षा में आने के हंड्रेड परसेंट उम्मीद है। तो इस प्रश्न का उत्तर जरूर तैयार करिए, तुरंत नोटबुक बना लीजिए, उसमें लिख लीजिए, ठीक है, कॉपी पेन लेकर बैठा करिए, जो क्वेश्चन बताएंगे हंड्रेड परसेंट वाले उनको तुरंत नोट कर लीजिए ताकि आपको हेल्प मिल सके, उन क्वेश्चनों का उत्तर तैयार कर लीजिए और आपको हेल्प मिलेगी। का क्योंकि बहुत ही ज़रूरी ये होता है, देखिए उत्तर तो आप लोग ढूंढ ही लेंगे, ठीक है, उत्तर ढूंढना आप लोगों के लिए आपको चाहिए भी, इसलिए चाहिए क्योंकि अगर आप क्वेश्चन का उत्तर ढूंढेंगे तो आप पढ़ेंगे समझेंगे तो आपको आपकी प्रिपरेशन भी होती रहेगी, ठीक है। तो इसलिए मैं मेन क्वेश्चन, देखिए आप लोग के एक भी कमेंट, मतलब ज़्यादातर कमेंट यही आते हैं कि सर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दीजिए सर कि कौन-कौन से परीक्षा में आने के चांस है, तो वो वही काम मैं कर रहा हूँ आप सभी के लिए, ठीक है। मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट कर रहा हूँ, बाकी आप लोग उत्तर तैयार करते रहिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि व्हाट इज काइनेस्टिक, ठीक है, व्हाट इज काइनेस्टिक इमेजरी, Give at least an example. तो इस प्रश्न का मतलब है कि काइनेस्टिक, ठीक है, क्या काइनेस्टिक इमेजरी क्या है। अब आप कहेंगे भाई काइनेस्टिक इमेजरी क्या है, तो काइनेस्टिक इमेजरी का मतलब होता है गतिज कल्पना, ठीक है। तो गतिज कल्पना क्या है और कम से कम इसका एक उदाहरण देकर बताइए, ठीक है। ये प्रश्न ये कह रहा है, ये भी इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। इस बार इतनी उम्मीद नहीं आने की, फिलहाल भाई पेपर में है तो आप लोग पिछले साल पूछा भी गया था तो आप लोग के ऊपर आप तैयार भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि what is a resume. Resume का मतलब आप लोग समझ रहे हैं, आपने कहीं वैकेंसी यानी कि कोई भी नौकरी के लिए प्राइवेट, अ, फॉर्म मतलब कि प्राइवेट नौकरी के लिए आप जब गए होंगे तो वहाँ पर रिज्यूम सीवी बनती है। क्या बनती है? सीवी, इसको बोलते हैं करिकुलम वाइट, और रिज्यूम का मतलब होता है बायोडाटा, ठीक है। मतलब कि कोई नौकरी, जैसे कि हम प्राइवेट में मान लीजिए कि एग्जांपल आप प्राइवेट कोई, कोई कंपनी में गए नौकरी देखने, फिर ऑफिस में गए, तो सबसे पहले आपको क्या मांगेगा, वो रिज्यूम मांगेगा, रिज्यूम या सीवी, ठीक है, कि भैया बताइए कि आपका नाम क्या, आप पता क्या, कितनी क्वालिफिकेशन आपने, कितना एक्सपीरियंस है आपको, आपने क्या क्या पढ़ाई की है, आपके माता पिता क्या नाम, ये सब चीज़ें होती हैं रिज्यूम में। तो वही क्वेश्चन कह रहा है कि भैया बायोडाटा क्या है। तो बायोडाटा आप लोग सिंपल से लिख देंगे, भैया बायोडाटा में, अ, जो पर्सनल चीज़ें मतलब कि पर्सनल, अ, जो, अ, नॉलेज होती है या फिर जो स्वयं की, अ, एकेडमिक, अ, एजुकेशन होता है, शिक्षा होती है और, अ, परिचय होता है, वो बताया जाता है रिज्यूम में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि what were the members of spectator club. तो इस प्रश्न का मतलब है, ध्यान सुने कि दर्शक, स्पेक्टर, ठीक है, स्पेक्टेटर का मतलब होता है दर्शक, क्लब का मतलब क्लब के सदस्य कौन थे। तो ये आपके जो आपका बी फर्स्ट ईयर का फर्स्ट सेमेस्टर का जो ये आपका, अ, पेपर है इंग्लिश का, इसमें एक सब्जेक्ट है, मतलब कि एक, अ, लेसन है जिस, ठीक है, उसी लेसन, अ, से संबंधित एक क्वेश्चन कि भैया जो दर्शक क्लब के सदस्य हैं वो कौन थे, ठीक है, वो आपको आप पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा, ठीक है। थोड़ा, अ, इंटरनेट पे सर्च कर लीजिए, गूगल पे आप लोग, या फिर आप लोग अपने बुक में, अ, देख लेंगे या फिर सीरीज में, तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। क्वेश्चन क्लियर, इतना महत्वपूर्ण नहीं है लेकिन आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, मेरे अकॉर्डिंग इग्नोर कर सकते हैं। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, 9 नंबर है कि भैया comment on the narrator of the story under the banyan tree. Banyan tree एक, अ, बी ए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर में लेसन है, ठीक है, तो उसी से जुड़ा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि भैया बरगद के पेड़ के नीचे कहानी सुनाने वाले पर टिप्पणी लिखी, यानी कि बरगद के नीचे एक कहानी सुनाई गई थी, ठीक है, और जो सुनाया था उस पर आपको टिप्पणी लिखनी है। बस सिंपल सा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण है। लेकिन अगला भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, टॉप लेवल का है, टेन नंबर, कि what is point of view. तो पॉइंट ऑफ व्यू का मतलब ये हुआ कि भाई दृष्टिकोण क्या है, दृष्टिकोण, दृष्टिकोण का मतलब आपको बताना है, ठीक है। दृष्टिकोण के बारे में आपको पढ़ लेना, सिंपल सा क्वेश्चन है और सिंपल सा इसका उत्तर भी है, कोई डाउट वाली बात नहीं, ठीक है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर समाप्त होते हैं आपके अति लघु उत्तरीय यानी कि वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन। अब आ जाएंगे शॉर्ट टाइप वाले, ठीक है। शॉर्ट टाइप में जैसे कि हिंदी में बोलते हैं लघु उत्तरीय, ठीक है। तो इसमें आपको पांच प्रश्नों को उत्तर देने हैं, जिसमें कि कई सारे प्रश्न दिए गए हैं। तो सबसे पहले आपको इसमें संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है, जिसको इंग्लिश में यहाँ पर बोलते हैं संदर्भ को रेफरेंस बोलते हैं, कॉन्टेक्स्ट को संदर्भ बोलते हैं, एक्सप्लेनेशन को बोलते हैं व्याख्या। नहीं, रेफरेंस का मतलब होता है संदर्भ, कॉन्टेक्स्ट का मतलब होता है प्रसंग और एक्सप्लेनेशन का मतलब होता है व्याख्या। तो यानी कि यहाँ पर कुछ पैराग्राफ दिए जाएंगे, कुछ लाइंस दी जाएंगी, उनके बारे में आपको बता, मतलब कि वो उसमें संदर्भ सहित व्याख्या करनी होगी उन पैराग्राफ और उन लाइनों का, कि वो जो पैराग्राफ है, जैसे कि ये देखिए पैराग्राफ यहाँ पर आ गया, लिखा है कि we were nothing less than nothing and dream, we were only what might have been and must wait upon the tedious, ठीक है, source of Lethe millions of years before we have existence, ठीक है, एक्स, ठीक है, टेंस एंड नेम। ये बताना है कि जो पैराग्राफ है, ये जो लाइन है, ये किस लेसन से ली गई है, ठीक है, उस लेसन का नाम लिखना है और इसके राइटर कौन है, यानी कि कवि कौन है, ठीक है, उनका आप लोगों को नाम लिखना है इसमें, ठीक है। और इस पैराग्राफ में किस चीज़ के बारे में बताया गया वो आपको मिल, मेन चीज़ ये हो गया कि ये किस लेसन का है और इसके राइटर कौन है, ठीक है, और ये जो पैराग्राफ है इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, ये पैराग्राफ क्यों लिखा गया है, बस आपको ये संदर्भ लिखना है, उसके बाद प्रसंग, उसी तरह आपको लिखना है व्याख्या। तो यहाँ पर पैराग्राफ हो गया पहला, अब यहाँ पर दूसरा भी पैराग्राफ दिया गया, इसकी भी आप लोगों को वही same reference, context and explanation करनी है, ठीक है, यानी कि संदर्भ सहित व्याख्या। क्लियर, सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई हार्ड लेवल का नहीं। उसके बाद लघु उत्तरे में ही कुछ क्वेश्चन दिए जाएंगे, जैसे अति लघु उत्तरे में थे, ठीक है, उनके उत्तर देना है। तो यहाँ पर संदर्भ सहित वाला मामला समाप्त हुआ। अब आ जाएंगे क्वेश्चन पे। लिखा है कि write a note on Charles Lamb as a romantic, ठीक है, एसेस्ट। एसेस्ट का मतलब होता है निबंधकार, ठीक है। चलिए, इस क्वेश्चन का मतलब है कि write a note on Charles Lamb, मतलब कि जो चार्ल्स लैम्ब है इन पे आप लोगों को एक शॉर्ट नोट यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं कि छोटी सी टिप्पणी लिखना है इनके बारे में, ठीक है। एज आ रोमांटिक, ठीक है, एसिस्ट, मतलब कि रोमांटिक का मतलब आप लोग समझते हैं, ठीक है, रोमांटिक निबंधकार, यानी कि एक रोमांटिक निबंधकार के रूप में चार्ल्स लैम्ब पर एक शॉर्ट नोट लिखना है, यानी कि इनका परिचय लिखना है। कैसे? एक रोमांटिक निबंधकार के रूप में। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन महत्वपूर्ण प्रश्न है, तैयार कर लीजिए, आने की पूरी उम्मीद है। अगला है कि भैया write a commentary on R K Narayan missive, ठीक है, क्लियर। तो इस क्वेश्चन कह रहा ये है कि जो आर के नारायण है, प्रमुख कवि हैं, ठीक है, आर के नारायण के परिवेश पर एक टिप्पणी लिखना है। किस पे लिखना है? परिवेश पे एक टिप्पणी लिखना है। Write a commentary on R K Narayan missive, ठीक है, यानी कि आर के नारायण के परिवेश पर एक टिप्पणी लिखना है बस, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण है, आर के नारायण फिर क्वेश्चन परीक्षा में आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि what was the role of radical essay in development of English novel. इस क्वेश्चन का मतलब है कि अंग्रेजी उपन्यास के विकास में आवधिक निबंध, आवधिक निबंधों की क्या भूमिका है, यानी कि जो आ, भाई अंग्रेजी नॉवेल्स हैं, अंग्रेजी जो उपन्यास हैं, ठीक है, इनके विकास में आवधिक जो निबंध हैं उनका क्या रोल है, उनकी क्या भूमिका है, वो आपको लिखना है। सिंपल सा प्रश्न है और परीक्षा में आने की पूरी उम्मीद है इस क्वेश्चन की, तो ध्यान से इसके बारे में पढ़ लेंगे, ठीक है, इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है कि comment on the narrative technique of the last leaf. तो इस क्वेश्चन का मतलब है कि एक लेसन है लास्ट द लास्ट लीफ आपके सिलेबस में, बी फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर का जो इंग्लिश पेपर है उसमें एक लेसन, इसका नाम है द लास्ट लीफ, ठीक है। तो जो द लास्ट लीफ है इसकी एक, ठीक है, कथा तकनीकी पर टिप्पणी लिखनी है। कथा जो है ये, ठीक है, इस पे तकनीकी वाली यानी कि टेक्निकी वाली एक टिप्पणी लिखनी है। तो ये क्वेश्चन ये कह रहा है। अगला प्रश्न है कि make a proper format of an enquiry letter. तो इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि मान लीजिए कि इंक्वायरी लेटर का मतलब हो गया भाई, इंक्वायरी मतलब पूछताछ, पूछताछ पत्र का उचित प्रारूप कैसे बनाएं। मान लीजिए कि आपको पूछताछ का पत्र लिखना है या फिर किसी को देना है, तो आप कैसे तैयार करेंगे, ठीक है, उसके बारे में आपको लिखना है इसमें, ये कह रहा है क्वेश्चन। बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि write a note on style of Francis Bacon, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का मतलब है कि फ्रांसिस बेकन की गद्य शैली पर टिप्पणी आपको लिखना है, ठीक है। प्रोज स्टाइल्स का मतलब ही होता है गद्य शैली, ठीक है। तो फ्रांसिस बेकन यानी कि फ्रांसिस जो बेकन, ये क्वेश्चन कह रहा है, यहाँ सुनिए, फ्रांसिस बेकन ठीक है, फ्रांसिस बेकन की गद्य शैली यानी कि prose style, write a note, टिप्पणी लिखिए, यानी कि फ्रांसिस बेकन की गद्य शैली पर टिप्पणी लिखना है, बस महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब आ जाएंगे खंडसा सी की ओर, जिसको हिंदी में खंडसा बोलते हैं, यानी कि दीर्घ उत्तरीय टाइप के क्वेश्चन। इसमें पहला क्वेश्चन है कि write an essay on the elements of short story. तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि लघु कथा यानी कि जो छोटी-छोटी कथाएं होती हैं उनके तत्व पर एक निबंध लिखना है, उनके जो एलिमेंट्स होते हैं, उनके तत्व होते हैं, उन पे आप लोगों को एक क्या लिखना है, निबंध लिखना है। ठीक है, कि कैसे छोटी-छोटी कथाएं होती हैं, कथाओं पर निबंध लिखना है, लघु कथा के एक तत्वों पर निबंध लिखना है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि write an essay on Indian women things. ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो भारतीय महिला लेखन पर एक निबंध लिखना है। तो वही कह रहा है कि कौन, इंडियन वोमेन राइटिंग्स, यानी कि इंडियन जो भारतीय महिलाएं हैं उनके लेखन पर एक टिप्पणी लिखनी, यानी कि जो भारतीय महिलाएं हैं, ठीक है, उन पे आप लोगों को एक टिप्पणी लिखनी है, राइटिंग्स लेखन के एक टिप्पणी निबंध लिखना है। फिर टिप्पणी आप लोग कुछ भी लिख लीजिए, निबंध कर लीजिए कि इंडियन जो वोमेन है उन पे आपको एक निबंध लिखना है। ठीक, क्लियर, भारतीय महिलाओं पर एक निबंध। अगला प्रश्न है कि राइट एन एसे ऑन, ठीक है, मुल्क राज आनंद पोर्ट्रियल, यानी कि ट्रियल, ठीक है, portrayal of class struggle in his, ठीक है, राइटिंग्स। ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो मुल्क राज आनंद हैं, ठीक है, जो मुल्क राज आनंद है प्रमुख कवि, इनके लेखन वर्ग में यानी कि जो लिखते हैं, ठीक है, उनके संघर्ष जो किए हैं उसके चित्रण पर एक निबंध लिखना, यानी कि मुल्क राज आनंद के लेखन में वर्ग संघर्ष के चित्रण पर एक निबंध लिखना है। ठीक है, ये क्वेश्चन कह रहा है। अगला है कि summarise in your own word Anita Desai games at twilight. तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो टू लाइट्स, ठीक है, जो इनकी प्रमुख एक तरीके से रचना है, ठीक है, इसमें जो टू लाइट्स में अनीता देसाई जो कि प्रमुख कवि हैं, ठीक है, इनके खेलों को यानी कि टू लाइट्स में अनीता देसाई के खेलों की अपनी शब्दों में संक्षेपित करें, यानी कि अपने संक्षे अपने शब्दों में आपको संक्षेपित करना है। ठीक है, summarise in your own word यानी कि अप, अपने स्वयं के शब्दों में, ठीक है, संक्षेप में अनीता देसाई की जो गेम्स एट ट्विलाइट है इसके बारे में आप लोगों को संक्षेप में लिखना है। ठीक, ये क्वेश्चन कह रहा है कि टू लाइट्स में अनीता देसाई जो कि प्रमुख कवि हैं, इनके खेलों, ठीक है, खेलों।
कि अपने शब्दों में संक्षेपित करें। ठीक, तो इस प्रकार इसका उत्तर तैयार कर लीजिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इस प्रकार समाप्त होता पूरा का पूरा model paper, question paper. I hope जहाँ तक मैंने अपना प्रयास पूरा डाला है, आई होप आपको थोड़ा बहुत तो समझ में आया ही होगा। बाकी इनमें जो पूरे के पूरे क्वेश्चन दिए कि इनका उत्तर आप ढूंढ के तैयार करके अच्छे बताएंगे तो आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। क्योंकि हमने इस मतलब कि हम ये क्वेश्चन पेपर आपको इसलिए प्रोवाइड कर रहे हैं क्योंकि आप सभी को मालूम है कि प्रीवियस ईयर से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं परीक्षा में, ठीक है। तो ये पीडीएफ को प्राप्त करना है तो व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा। जय हिंद।